हेलो दोस्तों, तो आपने ये वाले एनिमेशंस बहुत सारी वेबसाइट्स में देखे होंगे, ठीक है, और ये वाला इफ़ेक्ट भी देखा होगा। तो आज हम देखेंगे कि हम इन इफ़ेक्ट्स को अपनी ReactJs वेबसाइट में कैसे लगा सकते हैं। तो इसके लिए जो हम स्टार्टिंग करेंगे वो पिछले वाले प्रोजेक्ट से ही करेंगे जो हमने टाइपिंग इफ़ेक्ट वाला किया था, ठीक है। तो हम इसी में इंटीग्रेशन यूज़ करेंगे। तो मैं बाकी चीज़ें क्लोज़ कर देता हूँ और इसके लिए जो पैकेज यूज़ होगा मेरे पास में वो होगा रिएक्ट पार्टिकल्स। आपने शायद सुना भी हो इसके बारे में, अगर आपने कभी इस इफ़ेक्ट को लगाया हो तो। ये वेबसाइट है, इसमें एक्चुअली दो आ, चलते हैं एक साथ दो पैकेजेस, एक है रिएक्ट पार्टिकल्स और एक है टी एस पार्टिकल्स, ठीक है। रिएक्ट पार्टिकल्स जो है वो एक कैनवस बना देता है और टी एस पार्टिकल्स से आप क्या कर सकते हैं, उन पार्टिकल्स को आ, अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हम इसी को शुरू करते हैं, धीरे धीरे देखेंगे step by step हम कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए जो मैंने आ, काम किया है वो है कि ये वाला जो पहले वाला प्रोजेक्ट है, ठीक है, इसमें हम आ, इसको इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है, और इसके साथ में ही टी एस पार्टिकल्स को भी इंस्टॉल कर लेते हैं, ठीक है। तो जब तक ये इंस्टॉल होता है मैं आपको बता देता हूँ मैंने क्या क्या किया वो। मैंने असेट्स के अंदर में एक तो मेरी फ़ोटो है जो आपको यहाँ पे दिख रही है, ठीक है। इसके साथ में मैंने कुछ इमोजीज़ की फ़ोटोज़, पिक्चर्स पीएनजी उठाई हुई हैं जिसका background नहीं है, ठीक है। और ये तीन ही हैं जिनको मैं आ, इस पे एनिमेशन में दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो आपने भी अपने हिसाब से कोई भी इमेज चाहे आप अपनी भी ले सकते हैं, तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं इसको, ठीक है। अब ये हमारे पास में इंस्टॉल हो चुके हैं, हम अभी स्टार्ट कर देते हैं अपना काम। तो सबसे पहले तो आ, आ, मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ पार्टिकल्स को, ठीक है। और दूसरा मैं आ, जो चीज़ इंपोर्ट करूँगा वो है इंपोर्ट लोड फुल, ठीक है। ये मेरे पास में आएगा टी एस पार्टिकल्स है, ठीक है। इनको हम चेक करेंगे कि हम कैसे यूज़ करेंगे। और तीसरा हम रिएक्ट हुक की यूज़ करेंगे, एक वो है यूज़ कॉल बैक, ठीक है। तो आ, ये हो गया, ठीक है। तो इनके बारे में, इसके बारे में बता देते हैं। यूज़ कॉल बैक के बारे में आपको पता ही होगा, ठीक है। तो आ, ये तो बेसिक सा है कि ये मेमोराइज्ड स्टेट को यूज़ करता है, मतलब बार बार इसको कॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये एक ही बार रेंडर होता है, ठीक है। और जब तक इसकी डिपेंडेंसी चेंज नहीं होगी ये बार बार यूज़ इफेक्ट की तरह कॉल नहीं होगा और रिसोर्सेज थोड़े आ, कम यूज़ होंगे और वेबसाइट थोड़ी ज़्यादा फास्ट चलेगी, ठीक है। तो अभी हम देखते हैं कि इन आ, ये पार्टिकल्स तो हो गया, अभी इनको यूज़ कैसे करना है। तो पार्टिकल्स को यूज़ करने के लिए मैं सबसे पहले ले लेता हूँ इस ऐप के अंदर में मैं सबसे नीचे पार्टिकल्स को कॉल कर देता हूँ, ठीक है। पार्टिकल्स एक सेल्फ क्लोजिंग कंपोनेंट है, ठीक है। इसके अंदर में मैं आ, कुछ चीज़ें ऐड करूँगा, जैसे सबसे पहले आईडी ऐड कर दी मैंने टी एस पार्टिकल्स, ठीक है। इसके बाद मैं करूँगा इनिट, इनिट होगा एक फंक्शन, ठीक है। पार्टिकल्स इनिट नाम का एक फंक्शन बनाऊंगा मैं, तो मैं इसको कंपोनेंट के अंदर ही ले लेता हूँ। तो यहाँ पे इनिशियलाइजेशन होगी, तो इनिशियलाइजेशन में हम यूज़ कॉल बैक करेंगे ताकि ये बार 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 कॉल ना होता रहे हर एक रेंडर पे, ठीक है। और इसके अंदर में जो मुझे आर्गूमेंट मिलेगा वो होगा इंजन, ठीक है। और इसको मैं कर दूंगा यहाँ पे अवेट, और इसके अंदर में मैं कॉल करूँगा लोड फुल, जो हमने टी एस पार्टिकल से इंपोर्ट किया था, और इसके अंदर में मैं इंजन को पास कर दूंगा। और दूसरे आर्गूमेंट में यूज़ कॉल बैक के एम्प्टी एरे पास कर दूंगा ताकि ये इनिशियली ही कॉल हो, उसके बाद इसको कॉल करने की ज़रूरत ना पड़े, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पार्टिकल्स इनिट वाला काम, ठीक है। तो इसमें दूसरा जो की होगी वो इम्पोर्टेंट की वो होगी लोडेड। इसके साथ मैं एक लोडेड की ले लेता हूँ, और लोडेड की के अंदर में जो मैं पास करूँगा वो है पार्टिकल्स लोडेड, ठीक है। ये आ, मतलब ये पार्ट जो पहले वाला फंक्शन था वो इनिशियलाइज करवा देगा पार्टिकल्स को, ठीक है। आ, ये है जो पार्टिकल्स को इनिशियलाइज करवाएगा जो कंपोनेंट है, और जो दूसरा है ये जो आ, हमारे पास में पार्टिकल्स जो लोड होंगे स्क्रीन में ये उनके लिए, ठीक है। तो इसके लिए मैं करूँगा particles loaded equal to use call back, same use call back के अंदर में मेरे को मिलेगा कंटेनर, ठीक है। और दूसरे इसके पैरामीटर में पास कर दूंगा मैं एम्प्टी एरे, और इसमें मैं कर देता हूँ simple console dot log container, ठीक है। इसका जब ये कंटेनर कॉल हो जाएगा लॉग तो मतलब कि वो लोड हो चुका है, ठीक है। तो ये है एसिंक्रोनस प्रोसेस। तो मैं इसको एसिंक कर देता हूँ, सॉरी इसको वेट कर देता हूँ और इसको एसिंक कर देता हूँ, ठीक है। ये दो काम हो गए हमारे, और कोई एरर वगैरह तो नहीं है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। अभी हमें इसमें करने हैं पार्टिकल्स ऐड, ठीक है, या फिर बहुत सारे ऑप्शंस ऐड करेंगे हम लोग, ठीक है। तो पार्टिकल्स पे हम काम कर देते हैं। तो इसके अंदर में अगला होगा ऑप्शंस। ऑप्शंस में हम करेंगे ऑब्जेक्ट पास। ऑब्जेक्ट का जो मैं पहला जो इम्पोर्टेंट की है वो है background. अगर आपको अपने हिसाब से कोई background रखना है तो background के अंदर आएगा कलर, कलर के अंदर में आएगी वैल्यू, ठीक है। इसके अंदर में आप आ, कोई भी कलर रख सकते हैं, हैश वैल्यू, ठीक है। तो मैं इसमें जैसे हैश एफ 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 रख देता हूँ, इसको हम दूसरे में कॉल करते हैं। हाँ, ये कई बार ना इसकी ये दिक्कत है कि ये रीलोड नहीं होता रिएक्ट पार्टिकल्स के साथ में, तो इसका आप ध्यान रखना। तो background आप देखेंगे कि वाइट हो गया है जो मैंने एफ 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 यूज़ किया है, बट इसकी मुझे इसमें ज़रूरत नहीं है, तो मैं इसको अलग कर देता हूँ, मतलब कमेंट कर देता हूँ। अगर आपको हो तो आप कर सकते हैं। दूसरी है इसमें एफ पी एस लिमिट, ठीक है। एफ पी एस आपको पता होगा फ्रेम्स पर सेकेंड, तो इसको आप जितना मतलब वन ट्वेंटी तक रख सकते हैं, ठीक है। बट इसको कम ही रखना, क्योंकि जैसे जैसे एफ पी एस बढ़ेंगे वैसे वैसे आपकी जो वेबसाइट है या आपका जो ऐप है वो ज़्यादा से ज़्यादा पीसी के या फिर सिस्टम के रिसोर्सेज को यूज़ करना शुरू कर देगा, जिसकी वजह से फिर स्पीड कम हो जाएगी, ठीक है। अगर आपने कभी बहुत सारी javascript रन की होगी ब्राउज़र में, जैसे इंडेक्स डी वगैरह के लिए, तो आपने फेस किया होगा कि कैसे वो स्लो हो जाती है एक टाइम के बाद में, जब बहुत सारी क्वेरीज एक साथ चलती हैं, ठीक है। तो इसके इसके बाद है इंटरैक्टिविटी, ठीक है। इसमें मैं करूँगा इवेंट्स ऐड, और इवेंट्स में मैं करूँगा ऑन क्लिक ऐड, ठीक है। पहले इसको आ, हम रहने देते हैं। इससे पहले हम क्या करते हैं, हम इसमें पार्टिकल्स ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको हम थोड़ी देर बाद में करते हैं यूज़। इसमें हम पार्टिकल्स ऐड करते हैं। पार्टिकल्स एक ऑब्जेक्ट होगा, ऑब्जेक्ट के अंदर में मैं शेप ऐड कर देता हूँ। जो शेप होगी वो मैं टाइप रख देता हूँ उसका सर्कल, ठीक है। अभी हम इसको रिफ़्रेश करते हैं, अगर ये होता है, ये नहीं हो रहा, इसको हम नई विंडो में खोल करके देखते हैं। अभी तक कुछ भी नहीं आया, ठीक है। और टाइप शेप आ गया, मतलब टाइप मेरे पास में सर्कल आ गया। इसमें और भी प्रॉपर्टीज़ मुझे ऐड करनी है। जैसे मैं इसमें पार्टिकल्स के बाद में मैं ऐड करूँगा अगली प्रॉपर्टी साइज़, ठीक है, और मतलब पार्टिकल्स के अंदर ही, और इसके अंदर ही जो वैल्यू होगी, वैल्यू में मेरे पास में दो वैल्यूज़ होंगी, एक मिनिमम, मिनिमम मैं रख देता हूँ दो, और एक होगी मैक्सिमम, मैक्सिमम रख देता हूँ जैसे पाँच, ठीक है। ये हो गया। अब इसके अलावा जो और हैं जो मेन मतलब प्रॉपर्टीज़ हैं वो है नंबर। नंबर क्या है कि नंबर कितने टोटल नंबर ऑफ, जब इनिशियली लोड होगा तो कितने नंबर ऑफ सर्कल्स होंगे इसमें, तो मैं इसको 200 कर देता हूँ। तो अभी अगर आप देखेंगे तो मेरे पास में सर्कल्स आ गए हैं पीछे, बट ये मूव नहीं कर रहे, ठीक है। ये ऐसे ही है, स्टैटिक ही है जो मैंने बनाए थे। और आप देखेंगे कि इनका साइज़ छोटा बड़ा, मतलब इस लिमिट में है, टू और फाइव की लिमिट में, ठीक है। अभी हम इसको क्या कर देते हैं, थोड़ा सा मूवमेंट दे देते हैं, ठीक है। मूवमेंट के लिए मैं क्या करूँगा, मूव मूव की यूज़ करूँगा और मूव की के अंदर में मैं करूँगा डायरेक्शंस, डायरेक्शंस मैं कर देता हूँ नन, ठीक है। ये जो आ, मतलब इनकी कोई डायरेक्शन नहीं होगी अपनी, ये यहाँ वहाँ रेंडमली घूमते रहेंगे। इसके बाद इनेबल कर देता हूँ ट्रू, ठीक है। अभी अगर आप इसको ओपन करके देखेंगे तो ये आपस में चल रहे हैं, ठीक है, मतलब ये मूव करना स्टार्ट हो गए हैं। इनेबल के बाद मैं और प्रॉपर्टीज़ ऐड करूँगा, जैसे अभी अगर आप देख रहे होंगे तो ये बॉर्डर से बाहर निकल जा रहे हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम कर देते हैं आउट मोड्स, ठीक है, और इसको इसमें हम की पास करेंगे डिफ़ॉल्ट और वो होगी बाउंस। तो अभी आप अगर देखेंगे बॉर्डर से टकरा रहे हैं तो बाउंस हो जा रहे हैं, ठीक है। ये थी इसके लिए। और इसके बाद में इसको थोड़ी सी स्पीड दे देते हैं, ठीक है। स्पीड इसकी रख देते हैं जैसे सिक्स, थोड़ा फास्ट हो गया, ठीक है। आप इसको अपने हिसाब से जैसा आपको ठीक लगता है आप वैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे आपको कोई एक डायरेक्शन रखनी है तो वो भी हो सकता है, जैसे बर्फ़ वाला इफ़ेक्ट की पीछे से ब्लैक कर दिया इसको, या फिर कोई पीछे से वॉलपेपर लगा दिया जैसे पहाड़ वगैरह, और ऊपर से इनको बर्फ़ की तरह दिखा दिया, ठीक है। तो वो सारा आपको इसकी डॉक्यूमेंटेशन में मिल जाएगा, ठीक है। और डॉक्यूमेंटेशन में नहीं मिला तो आप टी एस पार्टिकल्स की डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हैं, उसमें भी आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, ठीक है। अभी आप देख रहे होंगे कि ये जो मेरे पास में पार्टिकल्स हैं ये बहुत ही ज़्यादा मतलब वाइट जैसे हैं, ठीक है। तो मैं इनको ओपेसिटी दे देता हूँ थोड़ी सी, ठीक है। ओपेसिटी में मैं वैल्यू डाल देता हूँ ज़ीरो पॉइंट सेवन, तो ये थोड़े से मतलब फीके हो जाएंगे या फिर थोड़े से ट्रांसपेरेंट हो जाएंगे, ओपेसिटी ऐड हो जाएगी, ठीक है। ये तो हो गया मेरे पास में। आ, अभी इसके अलावा जो प्रॉपर्टीज़ हैं तो आप देख रहे होंगे कि ये जब एक दूसरे से टकरा रहे हैं ना तो आ, एक दूसरे के अंदर से निकल जा रहे हैं। अगर आपको ऐसा रखना है कि ये एक दूसरे से जब टकरा रहे हों तो बाउंस हो जाएं, जैसे बॉल से बॉल टकराती है, ठीक है। तो उस केस के लिए आपको एक प्रॉपर्टी ऐड करनी पड़ेगी कोलिजन्स, और इसके अंदर में रखना पड़ना है इनेबल को ट्रू, ठीक है। अभी अगर आप देखेंगे जैसे कोई आपस में टकरा रहे होंगे तो ये रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। आपने अभी भी यहाँ पे देखा होगा कि ये कोलिजन चल रहा है इसमें, ठीक है। ये तो होगी सिंपल मतलब जो हमारे पार्टिकल्स के लिए था, ठीक है। अब हम थोड़ी सी और, जैसे मैंने इंटरेक्टिविटी बताया था आपको पहले कि इंटरेक्टिविटी हम यूज़ करेंगे, इसके अंदर में मैं थोड़े से इवेंट्स डालूंगा। इसके अंदर में आप अपने कस्टम इवेंट्स डाल सकते हैं। जैसे मुझे माउस का कर्सर जहाँ लेके जाऊँगा, मुझे चाहिए कि ये पार्टिकल्स वहाँ से दूर हो जाएं, माउस का कर्सर अलग ही दिखे, ठीक है। तो उसके लिए मैं इसमें ऐड करूँगा ऑन होवर, ठीक है, माउस ओवर की प्रॉपर्टी, और इसके अंदर मैं रखूँगा इनेबल ट्रू, ठीक है, और मोड में रखूँगा रिपल्स, ये दूर हो जाएंगे, रिपल्स हो जाएंगे, ठीक है। और ये तो हो गया, ठीक है। और इसके अलावा इसके अलावा एक प्रॉपर्टी जो होती है होती है मोड्स, ठीक है। मोड्स में क्या होगा कि आप डिफाइन करेंगे कि जो इंटरेक्टिविटी वाले इवेंट्स हैं, सॉरी ये इंटरेक्टिविटी के अंदर ही आएगा मोड्स, कौन कौन से मोड होंगे, और इसमें आप डिफाइन करेंगे कि ये जो ऊपर इवेंट्स हैं इनमें क्या क्या होगा, ठीक है। तो जैसे होवर की प्रॉपर्टी है मेरे पास में रिपल्स, तो हम इसको डिफाइन करेंगे, इसकी थोड़ी प्रॉपर्टीज़ ऐड करेंगे। तो मुझे डिस्टेंस चाहिए जैसे 200, ठीक है, ये 200 पिक्सल दूर हो जाएंगे, और ड्यूरेशन चाहिए मुझे 0.4, ठीक है। तो जैसे मेरा कोई माउस जाएगा वहाँ पे पार्टिकल्स के पास में, तो ये 200 पिक्सल दूर हो जाएंगे। ये देखिए आप, जैसे मैंने क्लिक किया, क्लिक नहीं मतलब जैसे होवर किया तो ये पार्टिकल इससे दूर जा रहे हैं। तो मैं यहाँ सेंटर में रख दूँ तो ये फ़ोटो से टकरा रहे हैं, ठीक है, ये देखिए। तो इसके लिए ये होता है। दूसरा हम इसमें ऐड कर करेंगे एक ऑन क्लिक इवेंट, ठीक है। ऑन क्लिक में मैं कर दूंगा इनेबल ट्रू और मोड में कर दूंगा पुश, ठीक है। अब पुश को हम यहाँ पे डिफाइन कर लेते हैं। तो पुश का मतलब होता है कि जब मैं स्क्रीन पे कहीं पे भी क्लिक करूँगा ना तो ये कुछ पुश कर देगा, मतलब कुछ पार्टिकल्स और ऐड कर देगा, ठीक है। तो मैं इसमें क्वांटिटी कर देता हूँ सेट 4। तो जैसे मैं कहीं पे क्लिक करूँगा ना तो 4 और पार्टिकल ऐड हो जाएंगे स्क्रीन में। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, आप यहाँ पे देखेंगे तो ये 4 पार्टिकल निकल रहे हैं हर एक क्लिक पे, और वो स्क्रीन में ऐड होते जा रहे हैं, ठीक है। तो ये था मेरे पास में जो दो प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इसके अलावा, ठीक है, पार्टिकल तो हो गई, इसके अलावा आपने एक ना बहुत ज़्यादा देखा होगा कि इन आ, ये जो पार्टिकल्स हैं ना ये आपस में जुड़े हुए होते हैं लाइन से, और कुछ केमिस्ट्री टाइप का, जैसे केमिस्ट्री में होती हैं वो आ, क्या बोलते हैं उसको, वो बेंजीन रिंग्स वगैरह, वैसा कुछ स्ट्रक्चर बन जाता है, ठीक है। तो उसके लिए प्रॉपर्टी जो पार्टिकल्स के अंदर होती है वो होती है लिंक्स, ठीक है। लिंक्स में आप अपने हिसाब से दे सकते हैं, जैसे मैंने इसमें दे दिया कलर हैश एफ एफ एफ, ठीक है। इसके अलावा मैंने दे दिया डिस्टेंस, मैं रखूँगा इसको 150, ठीक है। इनेबल मैं कर देता हूँ इसको ट्रू, और ओपेसिटी मैं रख देता हूँ इसकी 0.5, मतलब ये पार्टिकल्स थोड़े डार्क शेड में होंगे और ये जो ब्रांचेज हैं वो थोड़ी सॉफ्ट शेड में होंगे, ठीक है। विड्थ मैं इसकी रख देता हूँ वन और मैं इसको वो करता हूँ, सेव करता हूँ। और अभी अगर आप देखेंगे तो ये जो इफ़ेक्ट आपको बहुत सारी वेबसाइट्स में देखने को मिलता है, ये आपको इसमें भी देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। तो ये तो ठीक चल गया जो सिंपल जैसा हमारा था। इसके अलावा भी बहुत सारे इफ़ेक्ट्स होते हैं। अगर आप टी एस पार्टिकल्स के अंदर में जाएंगे तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे, जैसे दिवाली पे बम फूटता है, जैसे ये हमने किया है। इसके अलावा भी अगर आप थोड़ा नीचे जाएंगे तो ये सर्कल्स पीछे मूव करते रहते हैं, जैसे आपने आईफोन में देखा होगा कुछ ऐसी ही थीम आती है आजकल, नया जो आईओएस वर्जन है, ठीक है। ये वाले हैं थोड़े पार्टिकल्स, ये आप देखेंगे ये बम जैसा फूटता है, जैसे पार्टीज़ वगैरह में वो नहीं फोड़ते कुछ आ, सर पे वो। ये तारे जैसा इफ़ेक्ट, ये थोड़ा बर्फ़ जैसा, ये फटाके, ठीक है। ये थोड़े मीटियोर टाइप का इफ़ेक्ट, ये भी आप देखेंगे। ये थोड़ा क्या बोलते हैं इसको, जो समंदर के अंदर थोड़े होते हैं पेड़ पौधे वैसा। और इसके अलावा जो भी आपको अपने हिसाब से चाहिए, इसमें ये भी है, ये देखेंगे आप थोड़ी शाइन हो रही है, ठीक है। ये देखेंगे आप ऊपर थोड़ा कैरेक्टर चल रहे हैं आपस में जुड़े हुए हैं, ये थोड़ा नासा का, ये थोड़े और, ठीक है। बहुत सारे इफ़ेक्ट्स आपको मिल जाएंगे। ये कोविड वाला अगर आपको अपने पेज पे कहीं पे लगाना है, ठीक है। तो आ, ऐसे ही आप बहुत सारे कर सकते हैं। तो मेरा आ, मेरा प्राइमरी फोकस ये वाला है नहीं बेंजीन रिंग्स, मुझे तो यहाँ पे इमोजीज लगाने हैं। तो वहाँ ये देखेंगे आप मूवमेंट रुक गई, आपस में टकरा टकरा के इनका जो काइनेटिक मोशन, काइनेटिक एनर्जी थी वो पोटेंशियल में बदल गई है, ठीक है। तो मैं इसको रख देता हूँ, इसको साइड करता हूँ और मैं इसकी जगह पे अपने जो मेरी अपनी इमेजेस हैं जो मैंने असेट्स के अंदर में तीन इमोजीज रखे हैं उनको मैं इंपोर्ट करता हूँ, ठीक है। तो मैं इंपोर्ट करता हूँ emoji one from assets, sorry assets, assets के अंदर उसका नाम है emoji underscore one dot P N G, ठीक है। इसको मैं तीन बार कॉपी कर लेता हूँ। दूसरे का नाम है टू, तीसरे का नाम है थ्री, ठीक है। इसका नाम टू, इसका नाम थ्री, ठीक है। ये हो गया। अभी हमने अभी जो मैं फीचर ऐड करूँगा वो है कि अगर हमें अपनी कस्टम इमेज ऐड करनी है इसमें तो ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे पार्टिकल्स के अंदर में आपने देखा होगा मैंने सर्कल्स रखे थे शेप, ठीक है। अभी मैं इसको कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट कुछ ना कुछ तो आएगा ही पार्टिकल्स के बीच में, तो आप देखेंगे कि कुछ चला हुआ है, ठीक है। तो ये सर्कल्स बाय डिफ़ॉल्ट आ रहे हैं। तो अब हम इस शेप को चेंज करते हैं।
शेप की जो मैं टाइप रखता हूँ, टाइप है मेरे पास में इमेजेस, ठीक है, और इसके अंदर में मेरे पास दूसरी की आएगी इमेजेस, और इमेज भी रख सकते हैं अगर सिंगल इमेज को ही आपको करना है। तो मैं इसमें रखता हूँ सोर्स, सोर्स में मेरे पास में इमेज जो मैंने रखी हुई है, ठीक है। आ, दूसरा ऑब्जेक्ट ऐड करते हैं सोर्स, जो मैंने दूसरी इमेज रखी हुई है। तीसरा करते हैं सोर्स, और जो मैंने तीसरी रखी हुई है इमेज, ठीक है। तो, तो अगर आप अभी इसमें देखेंगे तो यहाँ पे छोटे-छोटे इमोजी शो हो रहे हैं, ठीक है। तो इनका थोड़ा सा साइज़ बढ़ा देते हैं। जैसे मैंने वैल्यू मिनिमम दो रखी थी, इसको मैं दस कर देता हूँ, और ये मैंने फाइव रखी थी, इसको मैं थर्टी कर देता हूँ, ठीक है। थोड़े बड़े ही रख लेते हैं। तो अभी अगर आप देखेंगे तो आपकी इमोजी यहाँ पे सही से काम कर रहे हैं, ठीक है। इसकी स्पीड वगैरह आप बढ़ा सकते हैं अपने हिसाब से, बट मुझे ये जो वायर्स जैसी हैं बीच में या लिंक्स हैं वो मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। मुझे चाहिए सिंपल सा। तो मैं इसका थोड़ा सा साइज़ घटा देता हूँ एक तो, क्योंकि स्क्रीन के हिसाब से बहुत ही बड़ा लग रहा था, ठीक है। और दूसरा मुझे ये लिंक्स नहीं चाहिए तो मैं इनको भी हटा देता हूँ, ठीक है। तो अभी अगर आप देखेंगे तो ये बिल्कुल वैसा ही बन गया जैसा हमारा इनिशियली था, और इसके अंदर में जो ये माउस के होवर इफेक्ट और क्लिक पे और ज़्यादा ऐड होते जाएंगे। जैसे आप देखेंगे कि जितना आप क्लिक करेंगे उतने ही ये चार चार हर बार पुश करता रहेगा, ठीक है। तो ये था आज के लिए। इस एनिमेशन को आप अपनी वेबसाइट में ऐड कर सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं, ठीक है। और ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखनी हो तो आप चैनल से कनेक्ट कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, thank you.